नमस्कार दोस्तों, Mutual Fund और SIP से रिलेटेड जितने भी आपके सवाल हैं आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। आज का जो सवाल है दोस्तों वो सवाल ये है, आप स्क्रीन के ऊपर देख भी सकते हो। सवाल ये है दोस्तों कि क्या हम महीने में दो बार SIP कर सकते हैं? अब इनका सवाल थोड़ा कंफ्यूजिंग है। कंफ्यूजिंग कैसे है? या तो आप एक ही फंड में दो बार SIP कर सकते हो, ये भी सवाल हो सकता है, या फिर आप महीने में मल्टीपल फंड्स में दो बार, तीन बार, चार बार, जितनी बार भी आप करना चाहते हो उतनी बार SIP कर सकते हो। ये इनका सवाल है। तो इसका जवाब आपको इस वीडियो में मिलने वाला है कि अगर एक Mutual Fund है तो क्या आप दो बार उसमें SIP कर सकते हो? अगर कर सकते हो तो किस प्रकार से आप SIP कर सकते हो? क्योंकि कई बार ये होता है दोस्तों कि अच्छा Mutual Fund है, उसमें गिरावट के माहौल बनते हैं, तो आप महीने में बीच में अगर SIP स्टार्ट करना चाहते हो, उसमें एक बार महीने के शुरुआत में कट जाए और एक बार महीने के लास्ट में कट जाए। कुछ ऐसे भी होते हैं क्योंकि महीने के लास्ट में जो SIP कटती है उसमें ज़्यादा रिटर्न मिलते हैं। ऑलरेडी हम इसके बारे में डिस्कस भी कर चुके हैं। तो ऐसे कुछ होंगे जो चाहते हैं कि भाई हम दो बार SIP एक फंड में करना चाहते हैं, एक महीने के शुरुआत में, एक महीने के लास्ट में। तो चलिए उसी के बारे में थोड़ा डिस्कस करेंगे। हम अपने धर्मपत्नी के Mutual Fund अकाउंट में चलेंगे, वहां पे जो SIP है उसमें हमने भी एक ऐसा ही किया हुआ है दोस्तों कि एक फंड में हमने दो बार SIP की हुई है, एक महीने के शुरुआत में और लगभग एक दस तारीख के आसपास। चलिए जानते हैं किस प्रकार से आप इसको अचीव कर सकते हो। तो दोस्तों हम Groww app में आ चुके हैं। Groww app के बाद में हम Mutual Fund के ऊपर यहाँ पे क्लिक करेंगे। Groww app में अगर आपने अकाउंट नहीं खोला है और Investment स्टार्ट करने के प्लान कर रहे हो दोस्तों, तो आपको लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। Groww app में रजिस्टर करते ही आपको तीन सौ रुपये का बोनस भी मिलेगा। सबसे अच्छी बात यही है दोस्तों। तो आपको Mutual Fund के ऊपर यहाँ पे नीचे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे एस I Ps के ऊपर जब आप क्लिक करोगे तो जितनी भी SIP यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी उन सभी की लिस्ट यहाँ पे आ जाएगी। जो जो SIP इस अकाउंट से खुली हुई है वो सारी यहाँ पे आ जाएगी। तो यहाँ पे आप देखोगे दोस्तों, एक नज़र यहाँ पे अगर दौड़ाओगे तो ये जो फंड है एक आपको दिख रहा होगा ICICI Prudential Technology Direct Plan Growth. यहाँ पे एक नवंबर यानी कि वो नेक्स्ट SIP है, लेकिन यहाँ पे एक तारीख को और दस तारीख को, ये दो तारीखें हैं जहाँ पे दो बार इस फंड में हमारी SIP जाती है, एक हज़ार और एक हज़ार रुपए की टोटल, यानी कि महीने में दो हज़ार रुपए की SIP यहाँ पे होती है, हज़ार हज़ार रुपए की एक तारीख को और दस तारीख को। तो आप भी किसी पर्टिकुलर फंड में दो बार SIP करनी है तो भी कर सकते हो, या फिर अलग-अलग फंड में अलग-अलग तारीख को भी कर सकते हो। यानी कि मान लीजिए मेरे पास दो ही फंड है, मान लीजिए थोड़ी देर के लिए, जैसे कि एक पराग पारिख है जो कि एक नवंबर को इसकी SIP होती है, और एक फंड है मेरे पास ICICI प्रूडेंशियल, उसकी दस तारीख को होती है। तो अलग-अलग फंड में अलग-अलग तारीख में हो सकती है। और अगर सेम फंड आप यूज करना चाहते हो, यानी कि सेम फंड में भी आपको दो तारीखों में आप Investment यहाँ पे कर सकते हो, जो कि यहाँ पे एक नवंबर और दस नवंबर आप देख भी सकते हो। ये कैसे आपको अचीव करना है उसके लिए आपको चलना है दोस्तों एक्सप्लोर में। एक्सप्लोर में जाने के बाद में यहाँ पे ICICI फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप देखोगे तो काफ़ी यहाँ पे जो फंड्स हैं वो निकल के आए हुए हैं। हम इसमें से इसके ऊपर क्लिक कर लेते हैं, ICICI Prudential Nifty fifty index direct plan growth. इस फंड में हमें दो SIP करनी है तो स्टार्ट SIP के ऊपर क्लिक कीजिए। उसके बाद में मान लीजिए पाँच हज़ार रुपये की आपको SIP करनी है, पाँच हज़ार यहाँ पे आप डाल दीजिए।
और उसके बाद में आपको यहाँ पे स्टार्ट SIP के ऊपर क्लिक करना है। जब आप यहाँ पे करोगे तो आपके अकाउंट से पैसे ऑटोमेटिक कट जाएंगे। यहाँ पे ओटीपी भेज दी गई है, जैसे कि आप देख भी सकते हो, और ये ईमेल आईडी भी आप यहाँ पे देखोगे तो मैं इसको यहाँ पे हाइड कर दूंगा, मोबाइल नंबर को भी हाइड कर दूंगा, लेकिन आप इजीली यहाँ पे Investment स्टार्ट कर सकते हो। ऑलरेडी मैं आपको प्रूफ दिखा चुका हूँ, एक ही फंड में दो बार भी आप SIP कर सकते हो। आपको वहाँ पे डेट सिलेक्ट करनी है कि किस दिन आपको यहाँ पे SIP करनी है। तो हाल फिलहाल दोस्तों वीडियो में इतना ही है। मुझे उम्मीद है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। निश्चिंत होकर आप एक फंड में जो आपको अच्छा लगता है और उसमें महीने में दो बार SIP करना चाहते हो तो कर सकते हो, बेझिझक आप कर सकते हो। आपको वहाँ पे डेट सिलेक्ट करनी है और उसके बाद आप कर सकते हो। अगर फुल डेमो आपको चाहिए किस प्रकार से करना है तो आप कमेंट करके बताइएगा। अगले वीडियो में मैं फुल डेमो के साथ में और Groww app को भी आप कैसे यूज कर सकते हो उसके बारे में पूरी डिटेल लेके आऊंगा। तब तक के लिए आप बने रहे हमारे साथ में और देखते रहिए यूट्यूब चैनल Investment गुरु। जय हिंद।